Hello everyone, welcome to our channel. आज के वीडियो में हम सीखेंगे ट्रेंडिंग रफल गैदर स्लीव की ड्राफ्टिंग विद Thoery. ये वीडियो हमारे सब्सक्राइबर के डिमांड पर है। इस ब्लाउज की कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में दे रही हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसे बनाना सीख सकते हैं। तो चलिए इसकी ड्राफ्टिंग और Thoery को समझते हैं। तो देखिए, नॉर्मल जिस भी तरह का आप ब्लाउज बनाना चाहते हैं, जैसे prince cut, four tucks, one tucks, two tucks, जैसा भी आप बनाना चाहते हैं उस तरह का ब्लाउज आप सिंपली मार्क कर लीजिए। अब ब्लाउज की मार्किंग के वक्त क्या ध्यान रखना है कि अगर पीछे का गला हम बड़ा रख रहे हैं तो हम शोल्डर और आर्म होल थोड़ा कम ही लेंगे। लेकिन यहीं पर अगर आप वी नेक बना रहे हैं, हल्का वी टाइप का ले रहे हैं, तो आपको ज्यादा शोल्डर माइनस नहीं करना है, सिर्फ डेढ़ इंच शोल्डर ही माइनस करना है, शोल्डर का हाफ करके, ठीक है। और उससे आधा इंच बढ़ाकर आप आर्म होल ले लो और वही सीने का चौथा हिस्सा और वही कमर, इस तरह से पूरा आपको मार्क कर लेना है। लेंथ भी आपको एक इंच प्लस करके लेना है बैक पार्ट में और फ्रंट पार्ट में डेढ़ इंच प्लस करके ले लेना है। और गले की चौड़ाई आप ढाई से तीन इंच ले सकते हो, ढाई इंच भी ले सकते हो, तीन इंच, लेकिन नॉर्मल वही आर्म होल का शेप देना है। बैक में डार्ट लगा देंगे, बैक का नेक दस, साढ़े दस, आठ, जितना आप लेना चाहो ले सकते हो। बैक के आर्म होल का शेप डेढ़ इंच पर देंगे, फ्रंट आर्म होल का एक इंच पर देंगे। अब आते हैं मेन हमारी डिजाइन पर। देखो, ये जो डिजाइन है ये स्लीव के जैसे अटैच होगी ऊपर से, तो इतना कपड़ा हमें ब्लाउज में से निकालना होगा तो ही ये अटैच होगी। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे कितना रखना चाहते हैं, साढ़े तीन इंच, चार इंच, साढ़े चार इंच, साढ़े चार लास्ट है, इससे ज्यादा मत रखना। जितना भी आप इस डिजाइन को रखना चाहते हैं, साढ़े तीन इंच या चार इंच, तो उतने पर आपको शोल्डर की साइड से यहाँ पर इंच टेप रखना है और मार्क कर देना है साढ़े तीन इंच या चार इंच, जितना भी आप ले रहे हो। जैसे मैंने साढ़े तीन इंच पर ये मार्क कर दिया और सीधी लाइन बना दी है। ये देखो इस तरह से, इस तरह से हम साढ़े तीन इंच की ये सीधी लाइन बना देंगे। अब ये मैंने फ्रंट में बनाई साढ़े तीन की, सेम ऐसे ही मैं बैक पार्ट में भी साढ़े तीन इंच पर एक लाइन बना दूंगी और ये कपड़ा यहाँ से हमें कट कर देना है। ये जो लाइन है ना, यहाँ से हम कट कर देंगे। दोनों साइड मैंने साढ़े तीन साढ़े तीन लिया है, अगर चार ले रहे हो तो दोनों साइड चार चार इंच लेना है। ये कपड़ा हमारा कट हो जाएगा, ये निकल जाएगा। अब इसकी जगह हमें जो डिजाइन ऐड करनी है उसके कपड़े की कटिंग देखनी होगी, तो चलिए इसे देखते हैं। तो देखिए स्लीव्स ड्राफ्टिंग, स्लीव के लिए मैंने फैब्रिक कैसे लिया है ये मैं आपको समझाती हूँ। देखिए कपड़े की जो चौड़ाई रहेगी वो आपके ऊपर डिपेंड रहेगी, टोटल पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, जितनी भी आप लेना चाहते हैं।
स्लीव की जो लंबाई रहेगी वो हम यहाँ इस डिज़ाइन के हिसाब से रखेंगे। जैसे साढ़े तीन इंच हमारी डिज़ाइन है, साढ़े तीन फ्रंट में आएगा, साढ़े तीन बैक में आएगा। टोटल कितना हुआ? सात इंच हो गया। तो हमें इसमें एक इंच प्लस करके आठ इंच लेना होगा। तो हम इस स्लीव की लंबाई कितना लेंगे? आठ इंच लेंगे। साढ़े तीन एक साइड आएगा, साढ़े तीन फ्रंट, साढ़े तीन बैक। टोटल कितना हुआ? सात इंच हो गया। एक इंच सिलाई मार्जिन का प्लस किया तो हमारा आठ इंच हो जाएगा। तो इस तरह से आपको बाजू की लंबाई आठ इंच ले लेना है। बाकी चौड़ाई आप पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं।
और नॉर्मली आप विड्थ 20 से 30 इंच भी ले सकते हैं, काफ़ी रहेगी। और लंबाई में जितने की भी स्लीव से उसका डबल और एक से सवा इंच आपको उसमें ज़्यादा ले लेना है। अब है मेथड यानी विधि। तो इसे बनाने के लिए जैसे नॉर्मली आप जिस तरह की भी one tucks, four tucks blouse कर बना रहे हैं वैसा ही बना लेना है और neck length, arm hole, chest सारी मार्किंग करना है। सभी निशान के बाद आपको शोल्डर से नीचे की तरफ़ साढ़े तीन से चार इंच तक निशान लगा देना है और फ्रंट बैक दोनों में सीधी लाइन उस निशान पर बनाकर कटिंग कर देना है। तो ये हमारी थ्योरी भी कंप्लीट हो गई है। बस इतना ही ध्यान रखना है कि ये डिज़ाइन आपको बनाने के लिए जितना भी आप यहाँ पर मार्क कर रहे हैं उससे डबल कपड़ा ले और उसमें एक से सवा इंच मार्जिन ले ले। तो ये थी आज की वीडियो। I hope आपको पसंद आई हो। कटिंग स्टिचिंग की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।